मंदसौर में भारत की सबसे बड़ी लहसुन की मंडी है, जहाँ दूर दूर से किसान अपनी फसल इस आस से लेकर आते हैं ताकि उन्हें अपनी लहसुन के उपज के उचित भाव मिल पाए। मंडी के बाहर दूर दूर तक ट्रालियों की लाइनें दिखाई देती हैं। दूर दराज के इलाकों से आए किसान पाँच से चार दिन वहाँ जमा रहते हैं। कोई सागर से अपनी फसल लेकर आता है तो कोई भोपाल से। यहाँ तक कि राजस्थान के किसान भी अपना लहसुन बेचने के लिए मंदसौर पहुँचते हैं। भारत सरकार के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अधीन कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण के अनुसार पूरे भारत में सबसे ज़्यादा लहसुन की खेती मध्य प्रदेश में ही होती है और इसके बाद राजस्थान, उत्तर प्रदेश और गुजरात में इसकी पैदावार देखने को मिलती है। मंदसौर की मंडी में व्यापारियों का कहना है कि जो खेती मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में होती है उसकी क्वालिटी सबसे अच्छी होती है और मांग भी। लेकिन मंडी में मौजूद किसानों का कहना है कि पिछले तीन सालों से लहसुन की पैदावार की उन्हें ज़्यादा मुनाफा नहीं हो पाया, मगर इस साल तो लहसुन के भाव इतने ज़्यादा गिर गए कि किसानों को उसे पैदा करने में आई लागत भी नहीं मिल पाई। किसानों का आरोप है कि ईरान और चीन से आई लहसुन ने बाजार खराब कर दिया है। वहीं वो उनका ये भी कहना है कि इस साल लहसुन का निर्यात भी नहीं हो पा रहा। इस साल मध्य प्रदेश में लहसुन की बम्पर फसल हुई है, जिससे पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। कृषि मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2021 में पूरे भारत में तीन दशमलव एक अरब मीट्रिक टन लहसुन की फसल हुई, जिसमें अकेले मध्य प्रदेश का योगदान 70 फीसद का है और इस साल फसल और भी ज्यादा हुई है। मंदसौर के सरकारी कृषि उत्पादन मंडी के प्रभारियों की माने तो उनका कहना है कि इस साल किसान लहसुन की जो फसल मंडी में लेकर आए हैं उसकी क्वालिटी पहले से हल्की है, इस वजह से कीमतें नहीं मिल पा रही। उनका कहना है कि यहाँ फसल क्वालिटी के हिसाब से बिकती है, जैसी क्वालिटी होती है रेट उसी हिसाब से ही मिलता है। लेकिन इस बार भाव इतने कम हो गए हैं कि किसान या तो अपनी फसल मंडी में ही छोड़कर चले जा रहे हैं या फिर उसे नदी और नालों में बहा दे रहे हैं। कुछ किसान तो अपने उत्पाद को जला भी रहे हैं क्योंकि उन्हें लागत से भी कम पैसे मिल रहे हैं। वहीं कहा जा रहा है कि अब जो फसल मंडी में आ रही है वो फसल आखिरी है, जो किसानों के घरों में चार महीने से रखी हुई थी। उनका कहना है कि ऊटी वाली क्वालिटी की लहसुन को अब किसानों ने दो चार दिनों में बेचना शुरू कर दिया है। अंतिम समय में किसानों का माल मंडी पहुंच रहा है और जिन किसानों ने स्टॉक भी कर रखा है उन्हें तो बेचना ही है लाकर मंडी में, और अब वो जो फसलें उन्होंने घर पर रखी हुई थी वो अब खराब होती दिखाई दे रही हैं। मध्य प्रदेश सरकार के अधिकारियों का कहना है कि वर्ष 2020-21 के सर्वेक्षण के अनुसार दस साल पहले तक प्रदेश की कुल चौरानवे हजार नौ सौ पैंतालीस हेक्टेयर जमीन पर लहसुन का उत्पादन होता था, मगर अब इसका उत्पादन इस वर्ष तक एक लाख तिरानवे हजार छियासठ हेक्टेयर तक पहुंच गया है, जो कि लगभग दोगुना है। इसीलिए इस बार लहसुन का उतना भाव नहीं मिल पा रहा। अधिकारियों का कहना है कि पिछले कुछ सालों में लहसुन काफी अच्छे भाव में बिका था, इसलिए सभी किसानों ने दूसरी फसलें नहीं उगाई और ज्यादातर किसानों ने लहसुन ही बोया, जिसकी वजह से फसल की पैदावार बम्पर हो गई और अब उसका भाव निकाल पाना मुश्किल है। Bureau report, market times TV.